यूपी के सीम योगिया दितनाथ है उद्धिया से लड़ंगे विधानसबा चुनाव सुत्रों के मताबिक बीजेपी कोर ग्रूप की बैठक में फैसला अधिकारी का एलान बागी यूपी में सीट बठवारे को लेकर अमिच्शा के साथ हनुप्रिया पटेल और राशीश पटेल की बैठक सुत्रों के मताबिक सीटों पर बीजेपी के साथ हपना दल और निशाद पार्टी की सहमती बने सौमी परसाद मौरे के बाद यूपी के वन और पर्यावरन मंत्वी दारा सिंग चोहान का स्तीफा अखलेश यादव से मिले अखलेश बोले दारा सिंग और सौमी परसाद मौरे हमारे साथ मैं लड़ता रहा और इसके बाद भी जब उनको नयाई नहीं मिल पाया आहत हो करके मुझे फैसला लेना पड़ा योगी के बागी मंत्री दारा सिंग चोहान के साथ अकलेश यादव में फोटो जारी किया बोले दारा सिंग का समाजवादी पार्टी में स्वागत सबको समान सबको स्था योगी सरकार में मंत्री पत से स्थीफा देने वाले स्वामी प्रसाद मौरे का एलान 14 जनवरी को समाजवादी पार्टी में होंगे शामिल और और लोग भी होंगे साथ 14 जनवरी को आप उस दिन देखेंगे जो भी जवाइन करेगा उसके चेरे आपकी शामिले आएंगे इबीपी निउस स्री वोटर के सर्वे में 47 फीजदी लोगों ने कहा सौमेपसाद मौरे के जाने से बीज़ेपी को कोई असर नहीं पड़ेगा 40 फीज़ेपी लोगों की राए मौरे के जाने से असर पड़ेगा युपी के बदोई से बीज़ेपी विधायक रविंदरनात रिपाची बोले मेरे लेटर पैट का इस्तमाल कर मेरे स्तीफे की साज़ेश रचे गई मैं तो बीज़ेपी के साथ हूँ इसी बड़े नेताओं के हाथ के द्वारा ये साज़ेश के ताथ हमारा लेटर पैडर वाइरल किया गया है जो न तो हमारे द्वारा लिखा गया है और इसमें मैं मान भी कर रहा हूँ अब में मैं यफाईयार दर्ज कराने जा रहा हूँ यूपी में बीजेपी ने बाकी दलों में लगाई सेंध, S.P के विधायक हरियों मियादव और पूर विधायक धर्मपाल सिंग बीजेपी में शामिल कॉंग्रस के विधायक नरेश सैनी भी बीजेपी में आmare इस पे शोड़ने वाले हरियोम यादव मुलायम सिंग के रिश्रिदार हैं, हरियोम यादव की अखिलेश के चाचा राम गुपाल यादव से नहीं बनते हैं इवेपी नियो से बाचीत में अखिलेश आदव का दावा बड़े दलों के साथ अनुबव छीक नहीं रहा, बड़ी ताकत के रूप में छोटे दलों को जोड़ा गया है, छेत्रे दलों को साथ लाकर परिवरतन लाएंगे बड़े दलों के साथ जो अनुबव था वो ठीक नहीं रहा, परणाम जैसे हम चाते थे वैसे नहीं आए, इसी नहीं समाज़ादी पार्टी ने उत्तर बड़ेश के छेत्रे दल और जो छोटे दल हैं, उन दलों को साथ लाकर के एक बड़ी ताकत के रूप में तयार कर रह यूपी में सीट बटवारे के लिए अखिलेश का डबल डोस वाला फार्मला सहीोगी दलों के कई नेता एस्पी के चुनाव चेन पर लड़ेंगे, जैन चौदरे की पार्टी को 26 से 30, तों प्रकाष राजभर को मिल सकती है, 8 से 10 सीट है समाजवादी पार्टी NCP के लिए बुलन शेहर में अनूप शेहर और TMC के लिए मिर्जापूर सीट छोड़ेगी, अनूप शेहर से NCP के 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 शर्मा और मिर्जापूर से TMC के ललेतेश पतितर पार्थी लड़ेंगे चुनाव चुनाव से पहले उत्राखन कॉंग्रेस के खटपट कॉंग्रेस से पूर प्रदेश अदेक्ष किशोर उपाध्याय को पार्टी के सभी पदों से हटाया, पार्टी विरुदी के तिविधियू कारो आए तीज रफ्तार के साथ कुछ और ख़बर देख लेते हैं पंजाब कॉंग्रेस के अदेक्ष नव्जोज सिंग सिंधू ने एबिपी न्यूस से कहा सीएम बनना मेरे हाथ में नहीं, मुख्यमंत्री बनाना पार्टी आला कमान और जनता के हाथ में हैं चनाव स्चेहरे या मुद्दो पर लड़ा जाता है तो चार के लिए पंजाब में दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरिवाल बोले पंजाब में आपके मुख्यमंत्री उम्मीदबार का ऐलान अगले हफते करेंगे लॉय एंड ओर्डर की स्थिती काफी खराब होती जा रही है चन्नी सरकार उसको हैंडल नहीं कर पा रही है पंजाब की खरण में अर्विन के जिवाल के घरगर जाकर परचार पर सवाल उठे स्थिये में पांच लोगों से ज्यादा चुटाने पर नोटिस भीज कर मांगा जवाल पंजाब चनाव के लिए साइंक्त समाज मोर्जा में दस उमीदबारों की पहली लिस्ट जारी की बलबीर सिंग राजेवाल समराला से चनाव लड़ेंगे ड्रक्स केस में मोहाली में SIT की टीम के सामने पेशवे अकाली दल किनेता बिक्रम मजीथिया बोले मेरे खिलाब वयान दे रहे सिंधू और अंधावा की जांच को नी चाहिए प्रुधानमंत्री मोधी कि अगवाय में आ सुअछ दस बजे बीज़ेपी केंदरे चुनाज समिती की बैठक पिधार सभा चुनाओं के लिए उम्मीदबारों के नाम पर रगेगी अंतिम मोहर बीजेपी केंदर चुनास समिती की बैठक में आमिश्चाह, सीम योगी, सुनील बंसर, स्वतंत्र देश सिंग समें तमाम नेता रहेंगे मौजूद पंजाब चुनाव के लिए उमीद्वारों पर आज शाम केंदर चुनाव समिती की बैठक पहली लिस्ट पर मोखर लगने के उमीद कॉंग्रस में उत्राखन के उमीद्वारों पर आज मंथरन चर्चा के दिल्ली में सुभा 11 बजे कॉंग्रस की स्क्रीन कमेटी की होगी बैठक दिल्ली के सीएब के जिवाल के पंजाब दौरे का आज दूसरा दिन मोहाली में प्रस कॉंफरेंस करेंगे चुरी अब आगे बढ़ते हैं कुछ और एहम खबरों का रूप कर ले तेज रफटार में परश्मी यूपी के किसानों को साधने में जुटी शिवसेना पाटी नीता संजर राउत आज दो पह मुझफर नगर में किसान नीता रा के इस्टिकेट से मुलाकात करेंगे देश में कोरोना संकत पर पीए मूदी का मंथन आज शाम सारी चार दजरे प्धानवित्री सभी मुख्य मंतरियों के साथ कोरोना के हाला और नए वेडिन टो मिक्रोन पर वर्च्वल से मिक्षब बैठत करेंगे प्रियाग राज में 14 जिन्वरी से शुरू होने वाले माग हमेले पर आज लाहवाद हाई गोट में होंगे सुरवाई या जुका में कोरोना के बढ़ते संकत के मीच माग हमेले के आयोजन पर रोक लगानी की मांगी देख है आज दो लाग के पार जा सकता है कोरोना का आकड़ा कल एक दिन में तक्रीब बन एक लाग पिंचानवे हजार नाए कोरोना संक्रमित पाए गए चार सो बैयालीस लोगों की मौत भी हुई स्वास्त मंत्राले के मताबिक पूरी दुनिया में ओमिक्रोन से 115 लोगों की मौत हुई भारत में अब तक सिर्फ एक मौत की पुष्टी हुई है स्वास्त मंत्राले ने कहा कोरोना के सबसे ज़्यादा केसिस महरश्टों से आ रहे ओमिक्रोन को लेकर नीती आयो की छेतावनी कहा ओमिक्रोन के संक्रमन को नाम माने सिर्फ सर्दी और जुकाब इससे बड़ा नुक्सान की संभव साधानी बरतनी की ज़ुरत हम हमेशे मास्क पहन के रखें हाथ धुए सैनिटाइज करें दोगज की दूरी बना कर रखें और समय पर अपना ठीका कराएं दिले में लगातार बढ़ रही है कोरोना की रफतार 24 घंटे में 27,561 नए केस आये 44 मरीजों की मौत भी भी दिले में पुलिस वालू पर कोरोना की मार पिछले 12 दिन में 1700 से जाधा पुलिस करवी संक्रों में पाए गए पुलिस मुख्याले में लगाई चाह रही है के बूस्टर डोस मुंबाई में एक दिन में तक्रिवन 16,000 नए कोरोना केसिस रिपोर्ट हुए हैं साथ मरीजों की जानवें पॉने 15,000 लोग एलाज के बार ठीक हुए कोरोना की वाक्सीन बनाने वाली कंपनी भारत बायोटेक का दावा को वाक्सीन का बूस्टर ओमिक्रोन और डिल्टा वेड़न्ट पर कारगर है कोरोना संक्रमन की बाद अस्पताल में भर्ती लटा मंगेशकर खत्रे से बाहर अब भी आईस्यू में भर्ती हैं डॉक्टरों की मताबिक 10 से 12 दे निग्रानी में रखेंगे लटा को मिमॉनिया हुआ है पंजाब के पूर्बस सीएम कैप्टन अम्रुंदर सिंग कोरोना संक्रमन पाए गए उनमें हलके लक्षन दिखे नई पार्टी पंजाब लोग पॉंग्रस बना कर प्रचार कर रहे थे कैप्टन तक्रिबन 79 साल के है दूसरे दिन के खेल के बाद रुमांचक मोर पर केप टाउन टेस्ट माच्च पहली पारी में भारत को 13 रनों की लीड दिन के खेल खक्म होने तक दूसरी पारी में 57 रन को जोड़ कर कुल 70 रनों की लीड हाथ में है आठ विकेट विकेट विराट और पुजारा नौट तक्रिबन केप टाउन में खेल के दूसरे दिन दक्षुन अफ्रिका पहली पारी में 210 रनों पर आल आउट जस्पीद वुम्राह ने सबसे जादा पांच विकेट चटका रहे एबीपी नीउज आपको रखे आगे का रहे से जादन में अगे लो ओने दा जादाता रहे झाल झाल